आज बसंद पंचमी है और मेरी तब से आप सभी लोगों को हैपी बसंद पंचमी बसंद पंचमी की ठेर सारी सुपकामना है तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ तीन टोपिक को डिसकस करने वाला हूँ क्या एलपी को वीकली में एक दिन का छुट्टी मिलता है क्या इतने घंटे का होता है और इसका क्या नाम होता है क्या छुट्टी में भी आप लोगों को बुलाया जाता है ड्यूटी करने के लिए तो ये तीन टोपिकों मैं कवर करूँगा क्योंकि आज कल मेरी periodic rest लगी थी 30 hour की इसको periodic rest के नाम से भी जाना जाता है और ये 30 hour की होती है तो कल मेरी लगी थी 16 periodic rest 10-30 में लगी थी और अभी मैं rest up हो गया हूँ 16-30 में तो अभी मेरी duty की call कभी भी आ सकती है और ये 30 hour करें इसलिए मैंने सुचा ये topic को आप लोग को जानना जरूरी है तो आप लोग के साथ में topic को cover कर रहा हूँ तो कि आप भी ELP का exam देंगे और ELP बनेंगे तो आपको ये पहले से पता रहेगा तो आपके लिए फाइदा होगा तो चलिए शुरू करता है पहला topic topic को में discuss करता हूँ कि ELP को weekly में एक दिन का छुट्टी मिलता है कि नहीं तो जी हाँ ELP को एक दिन weekly में एक दिन का छुट्टी मिलता है और उसे हम लोग periodic rest के नाम से जानते हैं और ये हमेशा साथवे दिन पर लगाया जाता है पूरे इंडिया में जितने भी lobby है वहाँ पर ये periodic rest के नाम से ही जाना जाता है और ये 30 hour का rest रहता है जिसमें हर जगा ELP को हर साथवे दिन पर rest लगाया जाता है तो ये rest इसलिए दिया जाता है क्योंकि हम लोग 24 hour working करते हैं क्योंकि हम लोग की duty को schedule नहीं है ये कभी भी आ सकती है दिन या रात तो हम लोगों proper rest करने के लिए 30 hour का periodic rest लगाया जाता है और ये rest हम लोगों को जहां आप लोग पोस्टेट होते हैं वहीं पर rest लगाया जाता है फ्रेंड्स ये हम लोगों को लगाया जाता है periodic rest अपने headquarter में ही और ये periodic rest इसलिए लगाया जाता है क्योंकि हम लोग हर दिन दूसरे जगा पर जाके वहां running room में रुकते हैं और इसलिए 30 hour के periodic rest हम लोगों को अपने headquarter में लगाया जाता है तो दूसरा topic आप लोग के साथ में discuss करता हूँ अभी तो दूसरा topic ये है कि ये rest कितने घंटे का होता है और ये rest का नाम क्या होता है तो आप लोगों को पहले में बताई दिया था ये rest 30 hour का होता है और इसका नाम रहता है periodic rest जिसको PR30 बोला जाता है और ये पूरे इंडिया में हर जितने भी लोबी है सब जगा इसी के नाम से जाना जाता है PR30 तो आप लोगों को ये जानना बहुत ज़रूरी था इसलिए मैं आप लोगों के साथ है discuss कर रहा है क्योंकि ये 30 PR हर जगा लगाया जाता है आप LP बन जाओगे के future में तो आप लोगों को ये पहले से पता रहेगा तो friends आप 30 PR के बार में जानते हैं कि क्या 30 PR लगने के बाद भी आप लोगों को duty में बुलाया जाता है तो 30 PR लगने के बाद आप लोगों को duty में नहीं बुलाया जाता है क्योंकि यह हम लोगों को rest करने के लिए ही दिया जाता है proper ताकि proper rest करके फिर से duty पर आये और यह हर मन्त में 4 PR लग जाता है 30 PR तो आप लोगों को इसलिए में share कर रहा हूँ information क्योंकि आप लोगों को जानना जरूरी है और यह LP related information है तो आप लोगों को information कैसा लगा आप लोग कमेंट कर रहेगा मेरे comment box में और जल्दी मिलते हैं next video में और फिर आप लोगों को मैं यह भी बोलना चाहता हूँ कि आप लोग बहुत support कर रहे हैं और 676 subscriber पूरे हो गए तो आप लोग ऐसा ही support करते रहे हैं और जल्दी से महान के करना जो भी चैनल फर्स्टाइम बीच करें चैनल को subscribe कर लिजे तो मीते हैं जल्दी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए good bye take care and always be happy and respect your parents